Good evening students, मैं नीरज शर्मा आप सबका स्वागत करता हूं हमारे SK_CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। आज की जो DAILY DOSE है उसका टाइटल है curl up with a good book. भाई curl up with a good book का क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है भाई किसी बुक को पढ़ते टाइम अपने आप को बिल्कुल कंफर्ट सिचुएशन में रख लेना, भाई आराम से बैठ के अपनी कोई किताब वगैरह को पढ़ना। इसका मतलब होता है to make cosy and comfortable, to make cosy and comfortable while reading a book. ठीक है, ये था इस ईडियम का मीनिंग। अब बात करते हैं एक बारी इस स्टोरी की। बिल्कुल बेसिक सी स्टोरी है, बिल्कुल आसान सी स्टोरी है। आज की शीट कुछ ज़्यादा ही आसान बन गई, वो इसलिए क्योंकि आगे आने वाली शीट्स थोड़ी सी टिपिकल हैं, इसीलिए भाई थोड़ी सी आसान कर दिया इसको। आ जाओ स्टोरी पढ़ते हैं। The hospitality of the pigeon. Once upon a time there dash two pigeons. They were husband and wife. They spent dash day looking for food. Dash the evening they would come and rest on their favorite tree in the forest. One evening the wife returned home early as usual. She was waiting for dash husband. When suddenly dash started raining. She started dash, where are you my dear? You never dash so late, she whispered dash. Just then she saw a bird catcher coming dash her in a cage. He had a pigeon. It was her husband. भाई एक समय की बात है, दो कबूतर रहते थे, एक हस्बैंड था और एक वाइफ थी। वो दोनों दिन भर अपना खाना पीना ढूंढते रहते थे, शाम को आके आराम करते थे अपने मनपसंद पेड़ के ऊपर। एक बारी शाम को क्या हुआ, जल्दी आ गई उसकी वाइफ और एज यूजुअल अपने हस्बैंड का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन उस दिन बारिश स्टार्ट हो गई अचानक से और वो बंदा घर नहीं आया। वो घर नहीं आया तो उसकी जो वाइफ थी वो कहने लगी कि भाई ये तो कभी लेट होता ही नहीं था, आज कैसे लेट हो गया। अपने आप से बात कर रही थी, she whispered, अपने आप से बात कर रही थी क्योंकि वो तो था ही नहीं और किससे बात करेगी। Just then she saw a bird catcher coming. उसी टाइम पर उसने एक पक्षी पकड़ने वाले व्यक्ति को देखा, एक शिकारी को देखा और उसके पिंजरे में एक कबूतर भी था और वो तो उसी का हस्बैंड था। भाई आगे कहता है oh no what shall I do now. अब कहते हैं अब मैं क्या करूं, I wish I can help my husband, she said. कहती भाई अब मुझे नहीं पता मुझे क्या करना चाहिए, काश मैं अपने पति की सहायता कर पाती। She dash tried to distract the bird catcher by flapping her wings but all in vain. भाई उसने बहुत प्रयास किया अपने पति को बचाने के लिए, उसका ध्यान भटकाने के लिए, शिकारी का पर ध्यान नहीं भटका। देखो क्या लिख रहा है, ये लिख रहा है ऑल इन when. बच्चों ऑल इन when को ऐसे भी कहते हैं ऑल वेंट इन when. जैसे कई बार कहते भी हम किसी चीज़ के लिए प्रयास करें, वो चीज़ हमें नहीं मिली तो हम निराश होकर कहते हैं मेरा सारे प्रयास सारी मेहनत खराब हो गई, तो हम क्या कहते हैं all my efforts went into vain. भाई मेरे सारे प्रयास जो थे वो सारे खराब हो गए क्योंकि वो चीज़ मुझे मुझे नहीं मिली। All my efforts went into vain, इस तरीके से ये वर्ड यूज़ हो जाता है। वेन का मतलब ही होता है जी व्यर्थ हो जाना, वेस्ट हो जाना, इस वेन का मतलब उसी सेंस में यूज़ होता है।
आगे बढ़ते हैं। Soon it stopped raining, भाई बारिश रुक गई। But it's so cold, लेकिन भाई बहुत ज़्यादा ठंड थी। Said the bird catcher, bird catcher ने कहा कि अरे बारिश तो रुक गई लेकिन ठंड बहुत हो गई। His clothes were wet, उसके कपड़े भी भीग गए। He decided to sit under the same tree where the two pigeons lived. भाई देखो वो उसी पेड़ के नीचे बैठ गया जहाँ वो दोनों कबूतर रहते थे। अब सोच के देखो उस कबूतर को बेचारे को कितना बुरा लग रहा होगा, कभी आज़ाद होता था, आज यहाँ कैद है इसी पेड़ के नीचे। The poor wife sat by her husband cage, उसकी जो वाइफ थी वो भी अपने पति के उस पिंजरे के पास आके बैठ गई और रोने लग गई। The husband said, पतिदेव ने कहा, don't feel sad dear, कि भाई रो मत, कोई बात नहीं। We now have a guest, अब हमारे घर पर एक मेहमान आया है। ये मेहमान जो है ये शिवरिंग एंड हंग्री, ठंड से, शीवर का मतलब होता है जी कांपना, हमने सीखा था शीवर, इसके और भी वर्ड लगते थे, क्यूवर, क्यूवर ये क्यों था जी, शीवर का मतलब कैसे याद रखा था जी, शी का वर कांप रहा था, क्यूवर, क्यूवर भी शायद कांपना ही होता है, क्यूवर, ठीक है। एंड हंगरी, और अब कहते हैं he needs your help, भाई उसे तेरी मदद की आवश्यकता है। आप लोगों ने देखा नीड एक मोडाल होता है, लेकिन यहाँ पर नीड मेन वर्ब की तरह भी काम कर गया, क्योंकि नीड मोडाल भी होता है और मेन वर्ब की तरह भी काम करता है। हियरिंग this, ये सुनने के बाद the wife flew around getting dry twigs, भाई ये सुनते ही ना वो जो वाइफ थी वो उड़ गई, फ्लू अराउंड उड़ गई और सूखे तिनके वगैरह इकट्ठे करने लग गई। She made a fire for the bird catcher, भाई उस शिकारी के लिए एक आग जला दी। अब वो देखती है, then she looked at the bird catcher and said, और अब उससे कहती है you are our guest, तुम तो हमारे मेहमान हो। Since I have no food to offer, मेरे पास कुछ भी आपको खिलाने के लिए नहीं है, इसीलिए मैं इस आग के अंदर कूद जाती हूँ। I will jump into the fire, भाई मैं इस फायर के अंदर कूद जाती हूँ। In few minutes it will become an edible item, और थोड़े टाइम में ही भाई तुम्हारे लिए कुछ खाने का, भोजन का इंतजाम हो जाएगा। You can eat me, मुझे खा लेना। जब ये आग में कूद रही है तो मुझे एक वर्ड याद आ रहा है जी, फोनिक्स। जब ये आग में कूद रही है, ये पक्षी इस तरीके से आग में कूदता है, तो मुझे एक वर्ड याद आता है भैया, फोनिक्स। फोनिक्स चेक कर लेना, फोनिक्स। फोनिक्स क्या होता है जी? फोनिक्स एक ऐसा बर्ड होता है, हालांकि ये वर्ड एग्जिस्ट नहीं करता, कहानियों वगैरह में यूज़ होता है, लेकिन ये एक ऐसा वर्ड होता है, ये ऐसा बर्ड होता है कि भाई जब ये बूढ़ा हो जाता है तब ये अपने आप ही आग के अंदर कूद जाता है और इसे नया जीवन मिलता है। वहाँ से कूदने के बाद आग में इसकी राख बन जाती है, फिर उन्हीं राख से ये दोबारा जीवित हो जाता है। ऐसा कहानियों में यूज़ होता है इस वर्ड को। फोनिक्स एक ऐसा वर्ड होता है, कहानियों में यूज़ होता है, असलियत में ऐसा नहीं होता बल्कि। आगे बढ़ते हैं। By now the bird catcher was overwhelmed by the hospitality of the humble pigeon couple. भाई उस समय क्या हुआ, उस समय तक क्या हुआ, जो वो बर्ड कैचर था वो उनकी हॉस्पिटैलिटी देख के हैरान रह गया, ओवरवेल्म एक हैरान की सिचुएशन, एक परेशान हैरान रह गया, भाई इतने अच्छे हैं ये लोग। He at once stopped the wife jumping into the fire. उसने उसकी वाइफ को रोक दिया, कहता रुक जा रुक जा, तुझे आग में कूदने की कोई आवश्यकता नहीं है। I have been cruel and selfish, भाई मैं आज तक इतना क्रूल और सेल्फिश, इतना निर्दयी और स्वार्थी व्यक्ति था। आई आज के बाद I will never trap any bird in my net again. अब मैं दोबारा कभी भी किसी पक्षी को अपने पिंजरे में कैद नहीं करूंगा। Said the bird catcher and went away. भाई ये बात कह के ये बात कह के पिंजरा खोल दिया, उसके पति को आज़ाद कर दिया और बेचारा चुपचाप चला गया। The two pigeons were happy to be reunite. दोनों कबूतर इस बात से खुश थे कि भाई हम फिर से एक हो गए। मोरल ऑफ the story, इसने मोरल ऑफ the story नहीं दिया लेकिन मैं आपको दे देता हूँ। मोरल ऑफ the story है जो हम हिंदुस्तानी अक्सर करते हैं, अतिथि देवो भव, कि भाई घर पे मेहमान आ गया तो उसका आदर सत्कार अच्छे से करो। चलो जी अब फिलर्स देखते हैं। वंस अपॉन ए टाइम, इतना पढ़ते ही मुझे पता लगा कि आगे पास्ट की बात होगी, क्योंकि क्यों पता लगा भाई, मैंने तो पिक्चर देखी थी once upon a time in Mumbai, एक समय की बात थी। तो यानी आगे आने वाली वर्ब पास्ट टेंस को डिनोट करेगी। There to pigeons, तो भाई दो पिजन वहाँ रहते थे। अब लिव वर्ब आनी थी, लिव तो लेकिन we one थी बच्चों, लिव तो we one थी, प्रेजेंट की बात थी, तो मैं इसे काट सकता था, इसे काट सकता था, इन दोनों में से एक चूज करने की बारी आती तो भाई मैं चूज करता लिव्ड। ये लीव तो होता है छोड़ देना, जैसे कहते भी हैं लीव मी अलोन, भाई मुझे अकेला छोड़ दो इस टाइम पे, लीव मी अलोन, या कहते भी हैं she left मी, भाई वो मुझे छोड़कर चली गई। तो ये लीव, जो ये लीव होता है बच्चों, ये तो we one होती है और ये इसी की we to कह लो या फिर we three कह लो। तो यहाँ वो छोड़ के थोड़ी चली गई, वो तो रहते थे एक पेड़ के ऊपर, तो यहाँ लिव्ड इसका आंसर आ जाता। सेकंड फिलर देखो, they spend dash day looking for the food, भाई पूरा दिन वो खाने के लिए भटकते थे। They spend their day, day के ऊपर किसकी पोजीशन थी, उनकी थी, their day, ये वाला देयर लगा देते। इट्स तो जब होता जब भाई सिंगुलर होता, अब सिंगुलर तो नहीं था, दो थे, एक कबूतर था और एक उसकी वाइफ थी। और ये वाला देयर बच्चों, ये वाला देयर तो मेरे वेयर का आंसर है, वेयर का आंसर है, तो ये एडवर्ब है, मैं आपको बता सकता हूँ। There lived a king, भाई वहाँ पर एक राजा रहता था। और जब भी इस तरह का सेंटेंस हो तो उसमें भी एक तरह से इन्वर्जन होता है, क्योंकि देयर तो वेयर का आंसर एडवर्ब, ये वर्ब और ये सब्जेक्ट, भाई वहीं पर तो एक राजा रहता था, इस वर्ब का सब्जेक्ट इसके बाद आया। जब भी ऐसा केस होता है तो उसे इन्वर्जन कहते हैं। ये वो वाला देयर था, तो यहाँ आंसर क्या लगता बच्चों, यहाँ ये वाला there answer लग जाता। आगे कहता है dash the evening they would come and rest on their favourite tree in the forest, भाई वो शाम को अपने घर आ जाते और अपने पसंद पसंद वाले पेड़ के ऊपर विश्राम करते। कौन से पेड़ के ऊपर विश्राम करते थे बच्चों, कब आते थे घर, इन the evening, evening में घर आते थे। अगर मैं बात करूं not required क्यों कटा, तो not required इसलिए कटा जी, दे सब्जेक्ट था, वुड हेल्पिंग वर्ब थी और मोडाल सॉरी वुड मोडाल या हेल्पिंग वर्ब था, कम मेन वर्ब थी। और जब सेंटेंस शुरू हो गया, सेंटेंस के स्टार्टिंग में ज़्यादातर केसेस में क्या होता है जी, एडवर्ब होती है, the article होता है, इवनिंग नाउन होता है। अब मुझे एक बात बताओ, नाउन के आगे अगर प्रपोजिशन लगा दूं तो वो किसका काम करता है, वो एडवर्ब का काम करता है। इसने वही काम किया, यही तो कह रहा है इन the evening. मैं आपसे पूछता हूँ व्हेन, कब, आप कहोगे सर इन the evening, यानी आप मेरे व्हेन का आंसर दे रहे थे। और व्हेन का आंसर दे रहे थे बच्चों, तो हमने कितनी ही बार किया, आप एडवर्ब ऑफ टाइम ही तो बता रहे थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं जी। One evening the wife return from return home early. इसके अंदर अर्ली की बेसिकली पार्ट ऑफ स्पीच बतानी थी। अब तुम मुझे एक बात बताओ, एल वाई देख के तो तुमने वैसे भी रट्टा लगा लिया था कि भाई एल वाई देखा तो ये तो एक एडवर्ब थी, लेकिन क्या ये व्हेन का आंसर नहीं था? कब वो जल्दी आ गई, व्हेन, ये एक अर्ली एक एडवर्ब की तरह काम करती थी। व्हेन कब आई, अर्ली जल्दी। मैं कहता हूँ व्हेन कब आई, आप कहोगे जल्दी आ गई थी सर, यानी ये भी एक एडवर्ब थी और एडवर्ब थी तो भाई अर्ली किसका काम कर रही थी, एडवर्ब थी, और एडवर्ब में भी एडवर्ब ऑफ टाइम थी। आगे बढ़ते हैं। As usual she was waiting for her husband. देखो मेरे मुंह से निकल गया फॉर हर हस्बैंड। बच्चों तुम मुझे एक बात बताओ, She was waiting for the husband, अगर दा लगा देता तो पता ही नहीं चलता हस्बैंड किसका था, उसका था या हो सकता है किसी और कबूतर का था, भाई यही इनका क्या हस्बैंड होगा, बाकी किसी और पक्षी का हस्बैंड होगा। The husband लगा के पता नहीं लगता कि किसका हस्बैंड, किसके पति का इंतजार कर रही थी। वो अपने पति का इंतजार कर रही थी। इस हस्बैंड पर पोजेशन दिखानी थी और पोजेशन दिखानी थी बच्चों, इसीलिए मैं क्या लगाता, मैं पोजेसिव एडजेक्टिव लगाता। तो यहाँ से मुझे पता लगा not required को मैंने क्यों काटा। चलो not required इसने दिया ही नहीं। तो भाई हर्स, हर्स तो एक पोजेसिव प्रोनाउन होता है जो किसी नाउन को रिप्लेस करता है। अगर हर्स लगा देता भाई तो हर्स तो सेंस ही नहीं देता, क्योंकि इसके बाद तो हस्बैंड दिख रहा था, नाउन को रिप्लेस किया ही नहीं गया, तो हर्स काट दिया। अब दा लगा देता तो सेंस ही क्लियर नहीं होती, बचा इट्स या फिर हर। तो बच्चों जानवरों के लिए तो मैंने सीखा था it's use होता है, ये तो पक्षी था, इसके लिए भी it's use होना था। लेकिन भाई मेरे जब ऑथर इसको पर्सोनिफाई कर रहा है, वो इसके लिए she she बार बार कह रहा है, तो मैं क्यों ऑथर की बात काटूंगा। मैं कहूँगा ठीक है भाई पर्सोनिफाई कर ले, हर कह दे, तो यहाँ क्या आ जाएगा जी, यहाँ हर आ जाएगा। कहाँ गया कहाँ गया, कौन सा था, फिफ्थ था, फिफ्थ, ठीक है फिफ्थ हो गया। आगे बढ़ते हैं जी। When suddenly dash started raining, भाई अब सडनली बारिश स्टार्ट हो गई। हमने सीखा था किसी ना किसी शीट में, हमने सीखा था बच्चों it started raining. भाई इस तरह के सेंटेंसेस में रेनिंग अपने आप स्टार्ट हो गई क्या, तो रेनिंग को एक डमी सब्जेक्ट की आवश्यकता पड़ी और वो डमी सब्जेक्ट it बना। ये इट इसी रेनिंग के लिए तो आया, तो यहाँ क्या आ सकता था जी, यहाँ आ सकता था it started raining. Not required तो वैसे भी नहीं आता, सब्जेक्ट ही नहीं मिलता, और देयर तो एक एडवर्ब थी, इसे भी उड़ा देता, और ये देयर तो बच्चों पोजेशन बताता, पोजेसिव एडजेक्टिव था, इसे भी काट देते, सब्जेक्ट चाहिए था, सब्जेक्ट तो नाउन प्रोनाउन बनता, और इट यहाँ पर मेरा डमी सब्जेक्ट बन जाता। ओके, पर्सनल ये इट मेरा एक तरह से इम्प्रॉपर प्रोनाउन होता है, वैसे इसको इम्प्रॉपर प्रोनाउन भी कहते हैं।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कहाँ गया कहाँ गया she she started dash where are you my dear. भाई एक बात बताओ, सोच तो वो रही थी, सोच तो वो रही थी, पहले तो वर्ब चूज करते, थिंक कर रही थी या वरी कर रही थी। भाई सोचते तो हम सारे दिन रहते हैं, लेकिन अब उसका पति आया नहीं, बारिश हो गई। और अगली लाइन में भी कह रहा है कि आज तक तो ऐसा हुआ नहीं, you never so late. तो अब सिर्फ वो सोच नहीं रही थी, अब वो सोचने से भी ज़्यादा काम कर रही थी, अब वो टेंशन कर रही थी और भाई वो वरी कर रही थी, यानी वो सोच नहीं रही थी, सिर्फ उसे टेंशन हो रही थी कि वो बंदा रह कहाँ गया आज। टेंशन हो रही थी तो थिंक तो वैसे ही कट जाता। अब बारी आई टू प्लस we one लगाऊं, चूज़ करने की बारी आई बच्चों, टू प्लस we one लगाऊं या फिर मैं V one plus I N G लगाऊं। तो हमने तो हमारी क्लासेस में बहुत बार सीखा है जी कि जब पहले वाली वर्ब आ जाए पास्ट फॉर्म में और नेक्स्ट वाली वर्ब उसका फ्यूचर हो तो भाई हम टू प्लस we one का यूज़ करते हैं। सीखे मेरी बात, पहले वाली फॉर्म थी, पहले उसने कुछ शुरू किया ना, she she started, उसने कुछ शुरू किया और अब इस वर्ब को करेगी, यानी ये वर्ब इस वर्ब का फ्यूचर की तरह थी भाई, इस वर्ब को करने के बाद जो वर्ब आई उसे करेगी, यानी आने वाली वर्ब फ्यूचर फॉर्म में थी। और भाई फ्यूचर फॉर्म में जब भी हो तो हम टू प्लस we one लगाते हैं। तो यहाँ आना था she started to worry, भाई उसने चिंता करनी शुरू की अपने पतिदेव की कि वो क्यों नहीं आया। अब ये कहती है you never dash so late, कहती भाई तू आज तक तो कभी लेट हुआ नहीं था। बच्चों यहाँ ना सारी बात अब प्रेजेंट की कर रहा है ऑथर, वो प्रेजेंट में सोच रही है, देखो where are you my dear, present की बात कर रहा है। तो भाई प्रेजेंट की जब बात कर रहा था तो गोट तो मैं हटा देता, we to थी मैंने हटा दी, बीन वर्ब की third form without helping verb verb का काम नहीं करती, इसे भी मैं काट सकता था। अब मुझे कंफ्यूजन हुई जी गेट या have been, भाई या तो गेट आंसर आता या तो मेरा आंसर गेट आता या मेरा आंसर have been आता। अब जब मुझे कंफ्यूजन हुई तो बच्चों हैव तो उस वर्ब में देखो ओके have been भी था, लेकिन अगर बेस्ट ऑप्शन चूज करता तो मैं गेट लगाता। अब मैं आपको सिखाता हूँ गेट बेस्ट ऑप्शन कैसे बना। बच्चों I have done this, मैं इस चीज़ को करना चाहता था इसीलिए मैंने कर दिया, या I have not done this, भाई मैं इस चीज़ को नहीं करना चाहता था इसलिए मैंने नहीं किया। Have basically वो चीज़ दिखाता है जहां आपकी विलिंगनेस आ जाए कि आप उस चीज़ को करना चाहते हो, ठीक है, आप उस चीज़ को करना चाहते हो, उस चीज़ में हैव दिखाता है। जैसे भाई I have eaten an apple, मैंने एक एप्पल खा लिया क्योंकि मैं उसे खाना चाह रहा था। अब कोई कह दे नहीं खाना चाह रहा था, ज़बरदस्ती किया तो भी चीज़ तो ऐसी थी जो मैंने ही की, करा तो मैंने ही। लेकिन एक बात बताओ, लेट लेट क्या वो अपने आप हुआ क्या? लेट वो अपने आप हुआ? जब भी ऐसी चीज़ हो कि वो अपने आप नहीं कर रहा, भाई ज़बरदस्ती की बात नहीं, वो अपने आप नहीं कर रहा उस चीज़ को, कोई और कर रहा है, उस सेंस में गेट लगाते हैं। आपने सीखा भी होगा क्लासेस में, हम बहुत बार करते हैं जी, गेट my clothes washed, कि भाई मेरे कपड़े धो दो, गेट my clothes washed. अब तुम मुझे एक बात बताओ, क्या मैं खुद अपने कपड़े धो रहा हूँ? नहीं, कोई और धो रहा है और मेरा काम हो रहा है, मैं उस चीज़ को प्राप्त कर रहा हूँ। तो भाई अब वो लेट खुद से नहीं हुआ, वो इस चीज़ को कर नहीं रहा था, वो अपने आप हो गई। तो इसीलिए यहाँ पर जो बेस्ट चॉइस बनता वो गेट बनता। ठीक है जी, आगे बढ़ते हैं। She whispered. अब मुझे एक बात बताओ, उसके आसपास कोई था ही नहीं भाई, कोई था ही नहीं, तो देम कहाँ से आ गया? दो बंदे होते तब मैं कह देता आपस में बात कर रहे थे, लेकिन कोई था ही नहीं, बता रहा है अकेली बैठी थी, तो वो तो खुद से बातें कर रही थी। हिम, हिम तो और कोई था ही नहीं, काट दो। It self, जानवरों के लिए इट लगता है, लेकिन ऑथर जब हर लगा रहा है तो मैं तो हर लगाऊंगा, मैं क्यों ऑथर की बात काटूंगा भाई। She whispered her self. और यहाँ सीखने वाली एक बात मिली, देखो बच्चों, आमतौर पर क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब ऑब्जेक्ट, ये सब्जेक्ट इस वर्ब को करता है, इसीलिए इसे डूअर कहते हैं। और ये जो ऑब्जेक्ट होता है ये इस वर्ब का या इस इफेक्ट का रिसीवर होता है, ये रिसीव करता है किसी एक्शन को। लेकिन जब कई बार ऐसा हो जाए कि भाई जो सब्जेक्ट है वो इस वर्ब का डूअर भी है और वही इस वर्ब का रिसीवर बन जाए, उस केस को हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहते हैं। होता नहीं कई बार हम खुद से परेशान होकर कहते हैं कि मैंने खुद से पूछा, I asked my self, कि भाई मैंने खुद से ही पूछा कि ये तू क्या कर रहा है ज़िंदगी में। तो आई ही तो इस वर्ब का डूअर था और इस वर्ब का रिसीवर भी तो ऑब्जेक्टिव केस my self था, लेकिन हिसाब से देखूं तो इसका रिसीवर आई ही तो था। अब ये बंदा खुद से ही तो बात कर रहा था कि भाई क्या कर रहा है तू लाइफ में, एक मिनट कहाँ गया ये बंदा, खुद से ही तो बात कर रहा है कि भाई तू ज़िंदगी में क्या कर रहा है। तो यही इस वर्ब का डूअर है, यही रिसीवर है। इस तरह का जब भी केस हो जाता है ना बच्चों, उसे हम रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन कहते हैं। आप लोग सीख के हटे हो रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन। रिफ्लेक्शन क्या होता है जी? मिरर के सामने कोई खड़ा होगा तभी तो रिफ्लेक्शन, आप खड़े हो तो आपकी रिफ्लेक्शन, यानी वर्ब को आप ही कर रहे हो, आप ही उसके डूअर हो और आप ही रिसीवर हो, उस केस में रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन बनता है। यहाँ बच्चों इसने एक रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन बनाया था कि she whispered her self, खुद से ही उसने पूछा। उम्मीद करता हूँ समझ आया है। आगे चलते हैं, कहाँ थे हम, कहाँ थे? Tenth sentence, tenth sentence. Just then she she saw just then she saw a bird catcher coming her. भाई अब वो कमिंग हर आ रहा था, उसकी तरफ आ रहा था, तो कमिंग टुवर्ड्स हर, भाई उसकी तरफ आ रहा था, और सारी प्रेपोजिशन काट देते, टू हर नहीं होता, टुवर्ड नहीं होता, टुवर्ड्स हर होता। आगे कहता है जी she tried to distract the bird catcher by flapping her wings but all in vain. भाई उसने उसका ध्यान भटकाने की कोशिश की, कैसे की? इस ट्राइड को कोई चीज़ क्वालिफाई करती, ये एक वर्ब था तो इसको कौन क्वालिफाई करता, तुम खुद बताओ मुझे, एडवर्ब करता, और एडवर्ब होती है एल वाई वाली, तो डेस्परेट तो मैं यूं ही काट देता जी।
डेस्परेट तो मैं यूं ही काट देता। अब बात आई एडवर्ब की, तो बच्चों ये फास्टली तो कुछ होता ही नहीं, ये फास्ट एडवर्ब का भी काम करता है। मैंने पीछे भी सिखाया था, मैं फिर से सिखा देता हूँ। वर्क फास्ट कहते हैं ना, अब यहाँ पर वर्क तो वर्ब थी, इसको इसी एडवर्ब ने क्वालिफाई कर दिया था। तो ये फास्टली जैसा तो कुछ होता ही नहीं, तो भाई इसे भी काट दिया, इसे भी काट दिया, इन दोनों में से कोई चूज करने की बारी आई। तो बच्चों क्विकली तो होता है जल्दी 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 जल्दी, लेकिन डेस्परेटली होता है जी कर रहा है जल्दी जल्दी, लेकिन या तो खुशी में जल्दी जल्दी या कोई परेशानी में एकदम बेचैन होके वो उस चीज़ को कर रहा है। तो उसने देखा उसका हस्बैंड उसने पकड़ रखा है, तो वो जल्दी जल्दी करेगी या बेचैन परेशान सी होके किसी चीज़ को करेगी, यानी किसी इमोशन के साथ करेगी, वो किसी इमोशन के साथ करेगी भाई, तो डेस्परेटली लगा देते। इसकी बेस्ट चॉइस डेस्परेटली ही थी। His clothes were wet. भाई मुझे एक बात बताओ, ट्वेल्थ सेंटेंस में ऑब्जेक्ट क्या बना? His clothes were wet. अब तुम खुद बताओ इस सेंटेंस में ऑब्जेक्ट क्या बना? हमने तो सीखा था जी कि is am are was were जब भी कभी मेन वर्ब बन जाएं, is am are was were जब भी कभी मेन वर्ब बन जाएं तो सेंटेंस में ऑब्जेक्ट नहीं आता। यहाँ तो is am are was were कोई भी मेन वर्ब नहीं बना, तो यहाँ तो ऑब्जेक्ट आएगा ना बच्चों, आना चाहिए। तो अब मुझे बताओ ऑब्जेक्ट क्या बनेगा, जल्दी से बता दो। His clothes were wet, भाई क्या ऑब्जेक्ट बनेगा? आओ एक बारी करते हैं डिस्कशन। His object बना? नहीं बच्चों, हिज तो एक पॉजेसिव एडजेक्टिव था, और क्लोथ्स, क्लोथ्स ऑब्जेक्ट बना क्या? नहीं, क्लोथ्स तो एक सब्जेक्ट था, क्योंकि भाई वर्ब से पहले आया था। वर, वर क्या था बच्चों? वर तो एक आपकी मेन वर्ब थी, और वेट, वेट भाई वेट यहाँ पर एक एडजेक्टिव था। हाँ, वर यहाँ पर मेन वर्ब थी और वेट यहाँ पर एक एडजेक्टिव था। तो इस सेंटेंस में कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं आया, क्योंकि is am are was were main verb बन जाए तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है, ऑब्जेक्ट नहीं आता। और सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है तो वेट इस क्लोथ्स का एक कॉम्प्लीमेंट था। अब तुम मुझे बताओ क्या क्लोथ्स ही वेट थे क्या? क्या बच्चों क्लोथ्स ही वेट थे क्या? हाँ बिल्कुल क्लोथ्स ही वेट थे, उनकी एक स्टेट थी, एडजेक्टिव था ये, तो यहाँ ऑब्जेक्ट ही नहीं था। तो मैं ऑप्शंस में क्या लगाता, क्लोथ्स भी काट देता, वेट भी काट देता, क्या ऑप्शन बचता मेरे पास? नन ऑफ the above नहीं, no object. None of the above तो होता कि इनमें से नहीं है ऑब्जेक्ट, कोई ना कोई और होगा, इनमें से नहीं है कोई ना कोई और ऑब्जेक्ट होगा, लेकिन नो ऑब्जेक्ट दे दिया कि भाई इसके अंदर ऑब्जेक्ट है ही नहीं। थर्टींथ को एक बारी पढ़ लो। The poor wife sat by her husband's cage. इसकी वो बतानी है वॉइस की, इसकी वॉइस क्या है, एक्टिव वॉइस है, पैसिव वॉइस है। हमने तो बहुत बार सीखा है कि बाय प्रेपोजिशन देखते के साथ ही आंख बंद करके लगा देते हैं पैसिव वॉइस, लगाते हो ना। तो एक बात बताओ बच्चों, ये पैसिव वॉइस होगा क्या? नहीं बच्चों, ये पैसिव वॉइस नहीं होगा, ये तो एक एक्टिव वॉइस होगा। प्रेपोजिशन से रट्टा नहीं मारेंगे, प्रेपोजिशन से रट्टा मारोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। समझो, Subject plus verb plus object. जब सब्जेक्ट इस वर्ब को खुद करता है वो इसका डूअर होता है बच्चों, वो इसका डूअर होता है, उस केस में हम एक्टिव वॉइस कह देते हैं। कई बार ऐसा होगा कि भाई सब्जेक्ट इस वर्ब को खुद करेगा ही नहीं, सब्जेक्ट इस वर्ब को खुद नहीं करेगा, या तो कोई और करेगा या तो ये बंदा करेगा, सब्जेक्ट नहीं कर रहा भाई ये बंदा करवाएगा इस सब्जेक्ट से, या फिर भाई वो इस वर्ब का डूअर की बजाय रिसीवर बन जाएगा, रिसीवर बन जाएगा तभी तो पैसिव फॉर्मेशन लेगा। जैसे यही तो उसमें होता है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाता है, यानी ऑब्जेक्ट सब्जेक्ट और वर्ब। अब सेंटेंस का तो ये अभी भी सब्जेक्ट है, सेंटेंस का सब्जेक्ट ही है, लेकिन जब यहाँ से कंपेयर करते हैं तब कहते हैं कि जो ऑब्जेक्ट है। तो मुझे तुम एक बात खुद बता दो, जो पुअर वाइफ थी, पुअर का मतलब सिर्फ गरीब नहीं होता जी, पुअर का मतलब होता है दयनीय, मिजरेबल कंडीशन थी उसकी। जो वाइफ थी वही हस्बैंड के पास बैठी थी क्या, या उसे ज़बरदस्ती बिठाया था? भाई वो खुद ही बैठी थी, यानी वो वाइफ इस वर्ब की डूअर थी, और वो डूअर थी तो यानी वो इस वर्ब को खुद कर रही थी, खुद कर रही थी, इसीलिए ये एक्टिव वॉइस था। नाम के अंदर ही है, एक बारी बता देता हूँ एक्टिव क्या होता है। कहते नहीं है क्या कि आपका बच्चा बड़ा एक्टिव है। एक्टिव का मतलब ही होता है जी चुस्त, कि वो बंदा चुस्त है, चुस्त है भाई, सब्जेक्ट चुस्त है, इसका मतलब सब्जेक्ट इस वर्ब को खुद करता है। एक्टिव का उल्टा बनता है पैसिव, पैसिव होता है जी सुस्त। पैसिव वॉइस कब होगा भाई? वो सब्जेक्ट खुद उस वर्ब को नहीं कर रहा, उससे करवाया जा रहा है, उस सेंस में पैसिव वॉइस होता है। तो मेरे भाई यहाँ पर वाइफ खुद ही उस वर्ब को सेट को कर रही थी, इसकी स्ट्रक्चर इसका एक्टिव वॉइस था, चाहे प्रेपोजिशन बाय आए, प्रेपोजिशन से हम रट्टा नहीं मारेंगे। आगे बढ़ते हैं। Find the object in this sentence. This man is shivering and hungry. ये आदमी जो है कांप रहा है और भूखा है। Is am are main verb बन जाएं तो सेंटेंस में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता, क्या आता है फिर? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आता है। तो ये आदमी ही भूख और प्यास से कांप रहा था क्या? जी हाँ, ये आदमी ही भूख और प्यास से कांप रहा था, ये पूरा एडजेक्टिव था। इस सेंटेंस में भी ऑब्जेक्ट नहीं था, तो ना तो इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट मैन था, ना शिवरिंग था, ना हंगरी था, इसका ऑब्जेक्ट था ही नहीं, नो ऑब्जेक्ट था। फिफ्टीन सेंटेंस की भी एक बारी वॉइस देख लो, कहाँ है fifteen sentence. The bird catcher was overwhelmed by the hospitality of the humble pigeon couple. भाई ये पैसिव वॉइस था, ये पैसिव वॉइस था। क्या पहचान थी पैसिव वॉइस की? हेल्पिंग वर्ब प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। देख लो, वॉज हेल्पिंग वर्ब है और we three इसकी पैसिव फॉर्म है। बाय प्रपोजिशन मैं नहीं देखूंगा, रट्टा नहीं लगाऊंगा मैं, हम तो बड़े हैं, मैं तो इसी चीज़ से सीखूंगा कि पैसिव वॉइस की पहचान ही ये है, हेल्पिंग वर्ब प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। यहाँ पैसिव वॉइस दिखा क्योंकि हेल्पिंग वर्ब भी दिखी और we three भी दिखी। अच्छा बच्चों मुझे एक बात बताओ, इसकी पैसिव वॉइस बनी, क्या ये बर्ड कैचर ओवरवेल्म्ड होना चाहता था क्या? वो इस वर्ब को करना चाहता था क्या? नहीं चाहता था, करवा दी गई। कैसे? उनकी हॉस्पिटैलिटी देख के वो ऐसा हो गया। तो यहाँ पैसिव फॉर्मेशन थी। अगर इसका एक्टिव वॉइस बनाना होता तो बना सकते, इसका एक्टिव वॉइस बनाते तो क्या बनता बच्चों? इसका एक्टिव वॉइस बनता द, अब यहाँ पूरा आएगा नहीं, तुम समझ जाना, the hospitality of humble birds, the hospitality of humble pigeon couple Overwhelmed the pigeon, overwhelmed the bird catcher. भाई यही तो होता है। क्या बनता अगर इसका मैं एक्टिव वॉइस बनाता तो, एक्टिव वॉइस बनाता तो यहाँ से सेंटेंस शुरू होता, the hospitality of the humble pigeon couple, आगे मैं वर्ब देता इसे ओवरवेल्म्ड। किसको ओवरवेल्म्ड किया? The bird catcher. ये इसका पैसिव, ये इसकी एक्टिव फॉर्मेशन बन जाती। तो यूं समझो एक्टिव पैसिव को, लॉजिक से समझो, बाय प्रेपोजिशन के रट्टे से मत समझना। आगे चलते हैं, सिक्सटीन सेंटेंस में कहते हैं the two pigeons were happy to reunite. पूछा क्या है? पूछ रहा है गलती बताओ, find error in the sentence. बच्चों हमने अनगिनत बार, लाखों बार हम सीख चुके हैं कि to plus be plus verb की थर्ड फॉर्म ये भी एक पैसिव फॉर्मेशन होती है। यहाँ तो रीयूनाइट कह रहा था, यहाँ तो रीयूनाइट कह रहा था बच्चों, तो यहाँ टू बी रीयूनाइटेड वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देते आप, क्या लगा देते? To be reunited. ठीक है, ये थी स्टोरी, बहुत ही आसान स्टोरी थी, बहुत ज़्यादा आसान थी, इसीलिए थी क्योंकि अब थोड़े फिलर्स आएंगे अगली शीट्स में, तो आपको थोड़ी सी खुश करने के लिए स्टोरी डाल दी। भाई अगला वर्ड आता है, कुछ वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन डाले मैंने, a funeral procession. A funeral procession, भाई फ्यूनरल प्रोसेशन क्या होता है भाई? जब शव यात्रा होती है ना भाई, कोई बड़ा आदमी, कोई सेलिब्रिटी वगैरह जब भी कभी मर जाता है, जब भी कभी पास अवे हो जाता है भाई, तो उसकी शव यात्रा निकालते, उसको बोलते हैं कोर्टगी। कोर्टगी ये बेसिकली क्या होता है, ये एक जुलूस होता है जिसमें कोई सेलिब्रेशन नहीं होती, बिना धूमधाम के जुलूस होता है, यानी शव यात्रा होती है। याद कैसे करोगे? मैंने तो इस वर्ड को याद किया था जी सेंटेंस के थ्रू, मैंने याद किया था जी thousands thousands gathered at the cortege of Kalam, thousand gathered at the cortege of Kalam, की भाई जो हमारे कलाम साहब थे उनकी शव यात्रा में हजारों लोग आए थे। ठीक है, thousand gathered at the cortege of Kalam, sentence से याद कर लो। आगे कहते हैं a herd or flock of animals being driven in a body. भाई ग्रुप ऑफ एनिमल्स जा रहे हैं, एक भेड़ ये, एक भेड़ ये, एक भेड़ ये, एक भेड़ भेड़, कई सारी भेड़ें हैं, इनको एक चरवाहा चराने के लिए लेके जा रहे हैं। एक इतनी सारी भेड़ों को एक बॉडी की तरह वो सीधा लेके जा रहे हैं इधर उधर। उस सेंस में जब वो ग्रुप जाता है, वो झुंड झुंड जाता है, उसे क्या कहते हैं जी? उसे कहते हैं ड्रोव। आगे बढ़ते हैं, a small fleet of ships और बोट्स, उसे कहते हैं फ्लोटिला। भाई बहुत सारी शिप्स और बोट्स का वो बेड़ा हो तो उसे फ्लोटिला कहते हैं। A community of people smaller than a village. भाई गांव में कम लोग होते हैं, शहर में ज़्यादा होते हैं, शहर से छोटा आ गया जी गांव, और आगे उससे भी छोटा, गांव से भी छोटा, उसे कहते हैं हैमलेट। मैंने इसे कैसे याद रखा था? मैंने इसे याद करा था हेलमेट से। मैंने राइम बनाई थी कि भाई जो लोग हैमलेट में रहते हैं वो हेलमेट नहीं लगाते क्योंकि वो इतना छोटा गांव है कि वहाँ चलान वलान नहीं कटते। यूँ याद कर लेना। एक A group of cattle और शिप, इनके ग्रुप को हर्ड कहते हैं बच्चों, हर्ड कहते हैं। Large group of people, people का कोई बड़ा ग्रुप हो उसे होर्ड कहते हैं। ए टेम्परेरी पुलिस फोर्स, उसे कहते हैं पोस्ट। अब टेम्परेरी पुलिस फोर्स क्या हो गई भाई, पुलिस हमारी रक्षा करती है, जो रक्षा करने के लिए फोर्स बनाए उसे पोस्ट कहते हैं। ये प्राइवेट गार्ड्स वगैरह नहीं होते, शादी वगैरह में सिक्योरिटी प्रोवाइड करते हैं, उसे भी पोस्ट कह देते हैं। A large number of fish swimming together, भाई जब बहुत सारी मछलियाँ एक साथ स्विम कर रही हो, स्विम तो क्या करेंगी भाई, पानी में ही रहती हैं, उनके ग्रुप को भी शोल कहते हैं। ठीक है, स्विम तो भाई हम करते हैं, हम मज़े के लिए तैरते हैं, वो मज़े के लिए थोड़ी तैरती हैं, उनका तो जीवन ही वही है। आगे बढ़ते हैं, a strong and fast moving stream of water और अदर लिक्विड, इसे टोरेंट कहते हैं। ठीक है, सुनामी वगैरह बाढ़ वगैरह आती है, जो जो लहर एकदम तेज़ी से आगे बढ़ती है उसे टोरेंट कहते हैं। ठीक है, याद करने याद कर लेना, याद मैंने ऐसे किया था, पानी की लहर जब उग्र हो जाए उसे टोरेंट कहते हैं, और तूफान उग्र हो जाए तो उसे टोर्नेडो कहते हैं। इस तरीके से याद कर लिया था। One who is not sure about God existent, भाई जिसे पता ही नहीं, जो मानता नहीं शायद भगवान नहीं है, वो बंदा क्या होता है, वो बंदा होता है एग्नोस्टिक। एग्नोस्टिक उसका अपना व्यू है। A person who deli deliberately sets fire to building, भाई डेलिबरेटली का मतलब होता है इंटेंशनली, कोई चीज़ आप इंटेंशनली करते हो। एक और भी वर्ड लगता है इनएडवर्टेंटली, ऐसे करके वर्ड लगता है। डेलिबरेटली का मतलब होता है जो चीज़ आप इंटेंशनली करते हो, वो क्या करता है, जानबूझ के चीज़ों को आग लगाता है, तो उसे क्या कहेंगे, उसे कहेंगे अर्सोनिस्ट, जो आग लगा देता है। ठीक है, कोई चीज़ आप प्लेजर के लिए करते हो बजाय कि आपका प्रोफेशन नहीं है, आप प्लेजर के लिए वो काम करते हो, उसे कहते हैं जी एमेच्योर। एमेच्योर प्लेजर के लिए करते हैं ना भाई। कई बार किसी को फोटोग्राफी का शौक होता है, वो किसी की बर्थडे पार्टी में कहता है भाई तेरी फ़ोटोज़ वगैरह मैं खींच दूंगा, वेडिंग में उसकी फ़ोटोज़ वगैरह खींच रहा है, यूँ नहीं मोबाइल से खींच रहा है, अपने प्रोफेशनल कैमरे से खींच रहा है। उस टाइम पे वो पैसे नहीं ले रहा, वो शौक के लिए वो चीज़ कर रहा है, ये मैं सीख भी रहा हूँ, वो चीज़ होती है एमेच्योर। आगे आ जाओ जी। One who can use either hand और ईज, भाई जो दोनों हाथों से लिख सकता है ना, ईदर हैंड, दो हाथ होते हैं ना, वो बंदा दोनों हाथों से लिखता है, उसे कहते हैं एम्बीडेक्स्ट्रस, वो बंदा बिल्कुल निपुण है। एम्बी का वर्ड ही बेसिकली होता है दो, बोथ, ये एक रूट वर्ड है, इसका मतलब होता है बोथ। इससे कई सारे वर्ड आगे आएंगे जब इसके वर्ड्स भी करवा दूंगा मैं। One who makes an official examination of account, भाई जो आपके बही खाते वगैरह मैनेज करता है वो अकाउंटेंट होता है, बेसिकली उसे कहते हैं ऑडिटर। SSC में एक पोस्ट भी तो होती है ऑडिटर की, ये वही वाली चीज़ होती है। एक ऐसा व्यक्ति है भाई जो कानून वगैरह में विश्वास ही नहीं करता, लॉलेसनेस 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 में भाई कानून में विश्वास ही नहीं करता, उसे कहते हैं एनार्किस्ट। एनार्किस्ट भाई इसके अंदर भी एक रूट वर्ड दिखा मुझे, एनार्क। देखो ये एनार्क ऐसा ही व्यक्ति होता है, अराजक तत्व, भाई इसे कानून वगैरह से कोई प्यार है ही नहीं, इसी से तो वर्ड बनता है एनार्की। एक ऐसी स्टेट, एक ऐसी सरकार जहाँ कोई कानून नाम की चीज़ है ही नहीं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, कहाँ गया? A person who has changed his faith, भाई जिसने अपना विश्वास, अपना धर्म बदल लिया, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं बच्चों एपोस्टेट। एपोस्टेट। इसके लिए मुझे एक और बहुत अच्छा वर्ड याद आया जो बहुत बार एग्जाम में दिख जाएगा, प्रोसीलाइट। भाई मान लो जो अपना वो नहीं बदल लेता, धर्म वगैरह बदल ले, अपने विचार बदल ले, पहले किसी गॉड को मानता था अब किसी और धर्म, किसी पंथ को मानने लग गया, उसे कहते हैं प्रोसीलाइट। याद कैसे रखोगे? ये बंदा ना पड़ोसी था और ये अपनी पड़ोसन के लिए रोज़ लाया, वो कहती कि पहले अपना धर्म बदल फिर ही पकड़ूंगी, फिर ही तेरा गुलाब लूंगी, ऐसे याद कराता, इसलिए उसने अपने विचार, अपने धर्म वगैरह, अपनी बिलीफ, रिलीजियस बिलीफ को चेंज कर लिया, इसे क्या कह दिया जी? प्रोसीलाइट। आगे बच्चों नेक्स्ट वर्ड है one who does not believe in the existence of God, जो भगवान के अस्तित्व में विश्वास नहीं करता। देखो वो पहले भी एक वर्ड आया था ना, एंटागोनिस्ट, एंटागोनिस्ट करके, कहाँ गया, कहाँ गया वो वर्ड? एगोनिस्टिक, सॉरी एंटागोनिस्ट अलग होता है, एगोनिस्टिक। भाई इसे पता नहीं भगवान होते हैं या नहीं होते, ये एक कंफ्यूज्ड पर्सन है। लेकिन ये वाला जो बंदा है ना, ये तो कहता है जी होते ही नहीं, ये कहता है नहीं होते, तो ये है एथिस्ट। एथिस्ट और थीस्ट जो मानता है भाई भगवान होते हैं। A person appointed by two parties to solve a dispute, भाई झगड़ा वगड़ा हो गया, कोई पंचायत वगैरह में कोई बीच वाला बंदा तो होगा जो सुलझाए, उसे कहते हैं arbitrator. Arbitrator. One who leads an austere life, भाई वो बंदा ऑस्टियर लाइफ बड़े किफ़ायत से अपनी ज़िंदगी आराम से देखभाल के वो व्यतीत करता है, ज़्यादा फिजूल खर्चे नहीं करता, उसे क्या कहते हैं बच्चों? उसे कहते हैं एस्टिक। एस्टिक, ठीक है। आगे बढ़ते हैं जी, एमेच्योर पहले भी आ चुका और एम्बीडेक्स्ट्रस से आप मिल चुके, ये दो वर्ड रिपीट हो गए। तो ये थी हमारी आज की DAILY DOSE, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो शेयर करो और वीडियो को लाइक भी करो। और ये बच्चों एक मार्च को हमारा SSC और HSSC का नया बैच आ रहा है। अगर आपका कोई भी फ्रेंड, आपका भाई बंधु यहाँ SK_CLASSES से जुड़ना चाहे तो उसके लिए बेस्ट अपॉर्चुनिटी है अपने सिलेक्शन को, अपनी टिकट को फाइनल करने की। एक मार्च को होगा और सुबह नौ बजे बैच बना दिया जाएगा, तो वो डेमो पर आ सकता है। ठीक है, यही थी DAILY DOSE, उम्मीद करता हूँ पसंद आई है। वीडियो को लाइक करो और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करो। Thank you friends.